डिजिटल, हाँ ये है स्लाइड, digital marketing की बात कर रहे थे, है ना। तो digital marketing ही क्यों, अब बात करते हैं digital marketing क्यों। अ, अगर अभी फिलहाल तो चलो कह सकते हैं कि कोरोना है या कोरोना की वजह से इतनी दिक्कत हो रही है, लेकिन क्या कोरोना से पहले लोग ऑनलाइन नहीं जा रहे थे? या आपको नहीं लगता कि ऑफलाइन मार्केट को काफ़ी हद तक ऑनलाइन मार्केट ने कैप्चर कर लिया है? आपको शायद फिगर में थोड़ा सा मैं आपको बताऊं तो आज भी, आज जो इस 21 का तो मेरे पास डेटा नहीं है, मैं लास्ट 19 का मेरे पास है डेटा, उसमें लगभग 52% लोग ऐसे हैं जो परचेजिंग ऑनलाइन करते हैं आज के डेट में। इंडिया की बात कर रहा हूँ मैं, ऑल, ऑल वर्ल्ड की बात नहीं है, मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ। इंडिया में भी 52% लोग ऐसे हैं जो ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं और 70% से ज़्यादा लोग हैं, ग्रेटर देन 70% हैं, वो ऐसे हैं जो Social Media और इंटरनेट वगैरह यूज़ करते हैं। 65% से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो मोबाइल यूज़ करते हैं। तो अगर एक कंपनी की बात करी जाए तो कंपनी क्या देखती है कि हमारा टारगेटेड ऑडियंस हमें कहाँ मिलेगा, मीन्स हम कहाँ पर अपना मार्केटिंग करें जिससे मैक्सिमम आउटपुट निकल के आए हमारे पास। तो अगर ऑफलाइन की बात करें और एक दुकान, दुकान वाला है या कोई बिजनेसमैन है, मैन्युफैक्चरर, तो वो या तो कॉल पे बात कर सकता है ना, तो उसके पास वही बात कि डेटा कहाँ से आएगा कि हम किससे बात करें, बी टू बी हो या बी टू सी हो, हम बात करें तो किससे करें, ठीक है ना। तो फिलहाल बात ये है कि हम उससे हमारे दायरा होता है कि हम लोकल हैं तो या तो लोकल में ही बिजनेस कर सकते हैं या फिर कुछ और एक्स्ट्रा करना चाहेंगे तो कुछ ना कुछ रिसोर्सेज हमें चाहिए, चाहे न्यूज़पेपर हो, चाहे मीडिया हो, लाइक मतलब टीवी पे ऐड करना, जो कि अगर कंपेयर करते हैं हम digital marketing से तो वो बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होता है और ये काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव है। तो मैंने इस वीडियो में बस ये मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा, क्योंकि ये जैसे आप ये पॉइंट्स देख रहे हैं कि digital marketing है, Social Media, गूगल, ये सब जितने भी हैं, इन सब की मैंने एक अलग-अलग playlist बना रखी है, क्योंकि ये बहुत ही काफ़ी बड़ा है। अगर सारी चीज़ें देखी जाएं तो Social Media खुद में काफ़ी बड़ी चीज़ है ये, तो इन चीज़ों को बारीकी से समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं इसीलिए इस चीज़ को अभी इस स्लाइड में समझा रहा हूँ आपको कि आप और जो भी playlist हैं उन playlist को इससे कनेक्ट कर सकें इजीली, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझेंगे Social Media. अब Social Media क्यों? तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि digital marketing क्या है। Digital marketing यानी कि डिजिटल और मार्केटिंग, इन दो वर्डों से मिलकर बना है। तो यानी कि मार्केटिंग अगर कोई डिजिटली कर रहा है, डिजिटल मीन्स ऑनलाइन मार्केटिंग करना और कंप्यूटर के थ्रू मोबाइल पर, ये सारी मार्केटिंग के जो भी तरीके हैं वो digital marketing में ही आते हैं। यानी कि हम अपने प्रोडक्ट को या सर्विस को ऑनलाइन दिखाएं तो वो एक digital marketing का ही पार्ट है। अब Social media क्या है? Social Media एक ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत सारे लोग आपस में आते हैं, अपनी चीज़ें शेयर करते हैं, मैसेज करते हैं, कमेंट करते हैं, पोस्ट करते हैं, ठीक है ना। तो इसको हम क्यों ना बिजनेस की तरह यूज़ करें। अब तक हम टाइम पास कर रहे थे फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, क्यों ना अब इनसे इस, इसको हम एक काम की तरह यूज़ करें जिससे हमारा बिजनेस भी प्रमोट हो। तो इसमें Social Media का बहुत बड़ा रोल रहने वाला है, ठीक है। सेकंड है Google My Business. Google My Business को मैं बताऊं तो आपको ये गूगल का ही एक प्रोडक्ट है या ऐप कह सकते हैं, जिससे आप गूगल के डेटाबेस में अपना बिजनेस जो है वो लिस्ट कर देते हैं, जिससे कि कोई भी गूगल पर सर्च करता है तो वहाँ पर आपका बिजनेस जो है शो करने लगता है, ठीक है। ऐसी सेकंड के बाद थर्ड आता है Website. सबसे पहले अगर एक इन छोटा कोई बिजनेस किसी ने स्टार्ट करा है, कोई दुकानदार है, तो सबसे पहले सबसे कम कॉस्ट में कहा जाए तो एक Social Media ही ऐसी है जो आपको इजीली आपको वहाँ तक लेके जाती है। इसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा खर्चा नहीं है, आपको बस एक लोगो लेना है। लोगो लेने के बाद उसमें आपको अपने एक प्रोफाइल सेटअप करना है। प्रोफाइल सेटअप करते ही जो है चीज़ें आपकी उसमें दिखना शुरू हो जाती हैं। जैसे कि फेसबुक पर आपने आईडी बनाई, अभी अगर कहा जाए एक बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बात ना करें और नॉर्मली अगर बात करें तो आपको बस क्या करना होता है, एक आईडी आप बनाते हैं, आईडी बनाकर उसमें काम करना शुरू करते हो। अब बिजनेस की बात करें तो बिजनेस में क्या है, बिजनेस में हमें एक अपने ब्रांड का लोगो और उससे रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो उसको आपको टाइम टू टाइम उसमें डालना पड़ता है, ठीक है। लेकिन अब ये करना कैसे है बिजनेस लेवल पर वो बताएंगे हम आगे की वीडियोस में, ठीक है। Social Media हो गया, ऐसे गूगल का हो गया। अब धीरे धीरे चीज़ें बढ़ती चली जाती हैं, मतलब कि डिपेंड करता है कि आपका बजट क्या है, ठीक है। कि Social Media कहा जाए तो अगर थोड़ा सा भी ट्रेनिंग मिल जाए तो एक इंडिविजुअल इजीली कर सकता है। Google My Business भी कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है, इसको कर सकते हैं, लेकिन हाँ इससे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिलता है इन्हीं दोनों चीज़ों से। बट अब चीज़ों को एक ब्रांड लेवल पे लेके जाना है और हम चाहते हैं कि हम वर्ल्ड लेवल पे काम करें, तो कहीं ना कहीं रिक्वायरमेंट होती है एक Website की, ठीक है। अगर हम Website को साथ में लेके चलते हैं तो बहुत ही अच्छा फ़र्क पड़ता है। मतलब कि अगर आप ऑनलाइन काम करना चाह रहे हैं और आपके पास Website नहीं है तो कहीं ना कहीं चीज़ें थोड़ी सी वीक पड़ जाती हैं, क्योंकि हर कोई चाहता है। देखो अब लोकल की बात करी जाए तो आपके पास आपका लोकल स्टोर है, लोकल स्टोर है तो लोग वहाँ जाएंगे तो आपको समझ सकते हैं कि भैया हाँ लोकल है, तो आप पे वो भरोसा कर सकते हैं। लेकिन अगर बात करें Website की, तो Website हमारी हेल्प करती है ऑनलाइन प्रेजेंस बनाने में। यानी कि आपके पास क्या प्रूफ है, मतलब वो आपके स्टोर तक तो नहीं आ रहा है। मान लो आप अभी बैठे हो यूपी में और आप बिजनेस करना चाहते हो महाराष्ट्र, गुजरात या इंडिया के बाहर भी कहीं, है ना। तो वो यहाँ आके तो नहीं देखेगा कि आप क्या हो क्या नहीं हो, तो कहीं ना कहीं उन्हें चाहिए होता है प्रूफ। तो प्रूफ के लिए हम कहीं ना कहीं Website को रिप्रेजेंट करते हैं। Website पर हम अपना फिजिकल एड्रेस, अपना कॉन्टैक्ट नंबर और अपने जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो, अपने जो भी हमारे पास सर्टिफिकेशन है गवर्नमेंट की तरफ से, जो हम, हम वेरीफाइड सेलर हैं या मैन्युफैक्चरर हैं, वो सारी चीज़ें हम अपना एक Website पर शो करते हैं, जिससे कि लोग देखते हैं उसे और वो हम पे भरोसा करना शुरू कर देते हैं। प्लस इसमें आपने देखा होगा कि अमेज़न, फ्लिपकार्ट होता है तो उसमें हम कोई प्रोडक्ट सर्च करते हैं तो उसमें रेटिंग वगैरह का रहता है, तो ये Website पर भी रेटिंग वेटिंग का थोड़ा रहता है। और फिर तीसरा पॉइंट ये है कि Website अगर होती है तो गूगल पे कोई सर्च करे तो वो अगर Website अगर आपकी रैंक कर जाती है तो इजीली आपका बिजनेस ऑटोमेटिकली बढ़ना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक चीज़ें हो गई। अब इसके बाद आता है Web Application. Web Application क्या होता है? जो आप लोग मोबाइल यूज़ करते हैं तो मोबाइल पर आ, होता क्या है कि हर कोई जो बिजनेस वाला है वो ये चाहता है कि उसका ट्रैफिक कहीं और डाइवर्ट ना हो, ठीक है ना। तो हर कोई अपनी एक ऐप चाहता है। ऐप बनाने से उसका एक बाउंड्री क्रिएट हो जाती है, उस बाउंड्री के अंदर जो भी उसका कस्टमर आया है तो वो परचेजिंग वहीं से करता है एक तरह से। तो हर कोई आज के डेट में चाहता है कि एक ऐप हो, ऐप से हम अपने कस्टमर तक पहुंच जाएं और कस्टमर वहीं से ही इजीली चीज़ें परचेज कर सके, ठीक है। इसके बाद आता है YouTube। YouTube का भी सेम यही सीन है कि YouTube एक वीडियो के फॉर्मेट में मार्केटिंग करने का एक तरीका है कि आप उस पर वीडियो से ऐड चला सकते हैं, अपना YouTube channel बना सकते हैं और डिपेंड करता है आप किस फील्ड में बिजनेस कर रहे हैं, सबका अलग-अलग फील्ड के हिसाब से अलग-अलग उसमें वीडियो का कंटेंट हम डाल सकते हैं, ठीक। सेकेंड ये चीज़ आपको समझ में आ गई। ये सारी चीज़ें अभी आप टेंशन ना लिए, सारी चीज़ें हम डिटेल में अभी समझेंगे, बट अभी पॉइंट मैं ये बता रहा हूँ कि हाँ, एक मैं डायरेक्ट आपको वो चीज़ बता रहा हूँ कि आप एक कस्टमर को डायरेक्ट कैसे टारगेट कर सकते हैं इसमें, तो किस किस चीज़ की नॉलेज होना ज़रूरी है। तो Social Media का मैंने आपको बता दिया। Social Media के बाद, सॉरी एक मिनट, ओके हाँ, social media, Google My Business, website, website, web applications, YouTube, E-commerce. अब E-Commerce की बात करें तो ये फ्लिपकार्ट, अमेजोन जितनी भी Website हैं ये क्या करती हैं, एक तरह से सेलर और बायर के बीच में एक ब्रिज का काम कर रहे हैं, यानी कि वो एक ऐसा इंटरफेस दे रही हैं जहां सेलर्स अपना लिस्टिंग कर सकते हैं और बायर्स वहां पे आके चीज़ें खरीद सकते हैं। तो ये काफ़ी हेल्पफुल होता है क्योंकि Website पर एकदम से ट्रैफिक लेके आना थोड़ा इतना आसान नहीं है, लेकिन यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा मेहनत करते हैं तो अपने ऑर्डर्स आने शुरू हो जाते हैं। फिर अपने बैक मतलब साथ साथ Website को भी लेके चलिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये लोग भी कमीशन लेते हैं, तो उस कमीशन को बचाने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने स्तर पर ही काम करें, ठीक है। तो E-Commerce हो गया। अब 3D और Virtual Tour एक एडवर्टाइजमेंट का एक कहा जाए तो एक नया ही रूप है जो इंडिया में अभी उतने लेवल पे नहीं चल रहा है। इसको हम लोग बहुत अच्छे से इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं और अभी मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको क्या ही बताऊं, क्योंकि ये एक और एडवांस लेवल पे चीज़ है। इसमें 3D एनिमेशन और गेम एक थ्री गेम या टू गेम्स कैसे डेवलप होते हैं और वो आपके बिजनेस को कैसे हेल्प कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें होती हैं। और फाइनली है ग्राफिक डिज़ाइनर। अब ग्राफिक डिज़ाइनर क्या है, जो भी ग्राफिक्स बन रहे हैं, कोई इमेज बन रही है, कोई वीडियो बन रही है, तो वो सारी चीज़ें कैसे बन रही हैं, वो सारी चीज़ें एक Graphics Designing के पार्ट में आती हैं। तो बस यही है आज का मेरा कहने का मतलब। ये एक इंट्रोडक्शन वीडियो था, आगे जाके हम सारी चीज़ों को क्या नाम है अपना उसके हिसाब से playlist के हिसाब से सारी समझेंगे, जैसे कि Social Media क्या है और Social Media पे हम एडवर्टाइजिंग या फिर उस पर कैसे काम कर सकते हैं। तो ये Social Media हो गया, ऐसी Google My Business है, इस पर हम कैसे काम करेंगे। मोबाइल डेवलपमेंट में क्या क्या चीज़ें होती हैं, एंड्रॉयड, आईओएस, विंडोज़, ये मतलब अलग अलग प्लेटफॉर्म है, इन पर कैसे ऐप्स बनती हैं। और ये है अपना E-Commerce. अब E-Commerce में देखिए क्या क्या होता है, ईबे हो गया, अमेज़ॉन हो गया, शॉपक्लूज, फ्लिपकार्ट, ये सारे E-Commerce प्लेटफॉर्म हैं। तो यहाँ पे बी टू सी भी होता है, बी टू बी होता है, सी टू सी होता है। ये कैसे होता है, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में सारी चीज़ें समझेंगे। फिर Graphics Designing का हो गया। अब Graphics Designing में क्या है कि सबसे पहले एक लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। फिर जो भी Social Media है या Website है उसमें हमारा बैनर्स बनते हैं, रेगुलर बेसिस पे क्रिएटिव पोस्ट बनती हैं, वो सारा क्रिएटिव वीडियोस वगैरह, एनिमेशन वगैरह, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं Graphics Designing का ही एक पार्ट है। और इसमें और लास्ट में मैंने बताया कि जैसे Game Development होता है, तो ये आपने कोई भी गेम खोला हो तो इसमें यूनिटी, अनरियल और क्राई इंजन, ये कुछ फेमस इंजन्स हैं जो हमें एक इंटरफेस प्रोवाइड करते हैं जहाँ पर जाकर हम गेम को डेवलप कर सकते हैं। तो इसमें भी हम यही सारी चीज़ें करेंगे कि टू डी गेम क्या है, थ्री डी गेम क्या है, सॉरी कैरेक्टर एनिमेशन उसमें कैसे क्रिएट कर जाते हैं, बैक एंड पे कैसे काम होता है, फ्रंट एंड पे कैसे काम होता है, ठीक है। यही था स्लाइड और आपको समझ में आया होगा कि क्या हुआ है, ठीक है। ठीक है, मैं अब आगे नेक्स्ट क्लास में हम लोग मिलेंगे, जिसमें हम सबसे पहले Social Media और Game Development, इन सब की एक playlist अलग-अलग बनेगी और आप इजीली उसको समझ सकते हैं। हमें बस कुछ नहीं करना है, इसके साथ-साथ मैं आपको अभी जैसे जैसे वीडियोस बनते जाएंगे आपको लिंक सारे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, आपको जस्ट लिंक पे क्लिक करना है। और डिस्क्रिप्शन में भी टाइम टू टाइम मैं वो डिस्क्रिप्शन के जो भी वीडियोस के लिंक हैं वो मैं शेयर करता रहूँगा। बस जुड़े रहिए और मज़े से घर पे रहिए और एंजॉय कीजिए digital marketing का। एंजॉय की कि मतलब ये सीखने में बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है, क्योंकि Social Media एक ऐसी चीज़ है जहां हम लोग अपना टाइम स्पेंड करते हैं और साथ में अगर जुड़ जाए कि हाँ हम उससे अर्निंग भी कर सकते हैं तो इससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं हो सकती। तो ठीक है, आज से हम लोग अर्निंग भी करेंगे, ठीक है। ठीक है, जुड़े रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद। और घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए।